नमस्कार दोस्तों, CurrentAll hindi YouTube channel में आपको बहुत बहुत स्वागत है। आज से हम लोग एक वीडियो सीरीज का शुरुआत कर रहे हैं। ये एक स्पोर्ट्स रिलेटेड वीडियो सीरीज होगा जिसका आज पहला भाग है। इसमें क्रिकेट के बारे में आप लोग को डिटेल्स में जानकारी मिलेगा और इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें आप लोग को फुटबॉल के बारे में जानकारी मिलेगा। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो आएगा उसमें दो दो खेलों के बारे में एक साथ में आप लोग को जानकारी मिलेगा और जो लास्ट वीडियो आएगा उसमें टोटल स्पोर्ट्स में जो सब भी अवार्डीज है उनके बारे में एक प्रॉपर लिस्ट आप लोग को मिलेगा। सो कंटिन्यू मेरा नया नया वीडियो को नोटिफिकेशन पाने के लिए आप लोग इस चैनल को अभी के अभी तुरंत सब्सक्राइब करें और बगल में जो बेल आइकन बना हुआ है उसको भी क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन रखें ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो डालूँ उसका नोटिफिकेशन आप लोग आपका मोबाइल में पा सके। सो चलिए आज और ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए हम लोग अपना वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले मैं हमेशा की तरह आज भी कहूँगा कि अगर हो सके तो आप लोग इस टॉपिक का एक प्रॉपर नोट्स प्रिपेयर कर लीजिए ताकि एग्ज़ाम से पहले आपको इन टॉपिकों को रिवाइज करने में बहुत ही ज़्यादा सुविधा हो। सो चलिए हम लोग अब अपना वीडियो को शुरू करते हैं। अब हम लोग आ गए वीडियो में और इस टॉपिक को हम लोग आज शुरू करेंगे आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 से। तो आपको मैं बताता चलूँ, ये जो आईसीसी क्रिकेट वर्ल्ड कप जो टूर्नामेंट है ये पहली बार आयोजित किया गया था 1975 को और 2019 में ये जिस देश में हुआ था वो था इंग्लैंड और वेल्स में और 2023 में ये होने वाला है इंडिया में। तो इसमें से जो मेन मेन क्वेश्चन है वो है ये जो क्रिकेट वर्ल्ड कप 2019 ये शुरुआत हुआ था 30 मई 2019 से और इसमें पहला मैच खेला गया था इंग्लैंड और साउथ अफ्रीका के बीच में और इंडिया का पहला मैच यहाँ पे खेला गया था इंडिया और साउथ अफ्रीका के बीच में। सो ये देखिए बहुत ही आसान है, दोनों ही केस में साउथ अफ्रीका है। आ, पहला जो मैच हुआ तो उसमें इंग्लैंड होगा और इंडिया का जो पहला मैच उसमें इंडिया वर्सेस साउथ अफ्रीका होगा। सो इसमें टोटल जो मैच हुआ था वो था 48, जिसमें से इंडिया ने 9 मैचों में पार्टिसिपेशन किया था और साथ में जीत भी हासिल किया था। और इसमें जो विनर कंट्री था वो था इंग्लैंड और जो रनर्स अप हुआ था वो था न्यूजीलैंड और विनर कंट्री जो इंग्लैंड था उसका कैप्टन का नाम था इयोन मॉर्गन और ये रहा उनका फोटो। और जो रनर्स अप हुआ था न्यूजीलैंड उसका जो कैप्टन था उनका नाम है केन विलियमसन और ये है उनका फोटो। और इसमें और जो कैटेगरी में अवार्ड मिला था वो था गोल्डन बैट मिला था रोहित शर्मा को, यानी कि सबसे ज़्यादा रन था इनका। और गोल्डन बॉल मिला था मिचेल स्टार्क को, यानी कि सबसे ज़्यादा विकेट था इनका। और जो मैन ऑफ द मैच बने थे उनका नाम था बेन स्टोक्स और जो मैन ऑफ द सीरीज बने थे वो थे केन विलियमसन। सो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक को देखते हैं और ये है आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप 2017। सो ये जो आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप है इसका पहली बार हुआ था 1973 को, यानी कि मेन वर्ल्ड कप से दो साल पहले ही ये आईसीसी वुमेन वर्ल्ड कप शुरू हो गया था। और 2017 जो लास्ट टाइम हुआ है उसको होस्ट किया था इंग्लैंड ने और 2021 में ये होने वाला है न्यूजीलैंड में नेक्स्ट वर्ल्ड कप। और इसमें से जो विनर बना था वो था इंग्लैंड, जिसका कैप्टन का नाम था हेथर नाइट, और रनर्स अप हुआ था इंडिया और उनका कैप्टन का नाम है मिथाली राज। और ये देखिए इनका फोटो मिथाली राज जी का, और ये जो साइड पे है इनका नाम है हेथर नाइट, ये इंग्लैंड का कैप्टन है। और इसमें जो मैन ऑफ द मैच हुआ था उनका नाम था तमसिन ब्यूमोंट, जो इंग्लैंड वोमेन का होकर खेलती है। और जो मैन ऑफ द सीरीज हुआ था वो थे अन्या सुरबोसुल, और ये इंडिया वुमेन के लिए खेलते हैं। और इसके बाद जो नेक्स्ट है वो है आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप 2016। और ये जो आईसीसी 2020 वर्ल्ड कप का श्रृंखला है ये पहला बार शुरू हुआ था 2007 से, और जो लास्ट टाइम 2016 में हुआ है ये हुआ इंडिया में, और 2020 में ये होने वाला था ऑस्ट्रेलिया में, बट कोविड नाइन्टीन की वजह से इसको कैंसिल कर दिया गया था। और अब ये होने होगा 2021 में, फिर से इंडिया में ही होगा। और ये जो 2016 वाला जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था इसमें विनर बना था वेस्ट इंडीज और रनर्स अप था इंग्लैंड। और उसके बाद है आईसीसी 2020 वुमेन वर्ल्ड कप 2020 में यह हाल ही में हुआ है। और इसका जो पहला बार हुआ था आईसीसी 2020 वुमेन वर्ल्ड कप वो हुआ था 2009 में, और जो लास्ट टाइम 2020 में हुआ है ये हुआ है इस बार ऑस्ट्रेलिया में। ये फिर से 2023 में होगा साउथ अफ्रीका में। 2020 में जो वर्ल्ड कप हुआ है इसका विनर था ऑस्ट्रेलिया और रनर्स अप हुआ था इंडिया। उसके बाद नेक्स्ट है एशिया कप क्रिकेट। ये दोनों फॉर्मेट में ही खेला जाता है, ओडीआई एंड टी ट्वेंटी दोनों में ही खेला जाता है इस एशिया कप को। सो जो 2018 वाला हुआ था वो ओडीआई फॉर्मेट में हुआ था, खास करके जो मैन एशिया कप होता है वो ओडीआई फॉर्मेट में हुआ था। तो इसको होस्ट किया था यूनाइटेड अरब एमिरेट्स ने, और इसका जो विनर था वो था इंडिया, और जो रनर्स अप हुआ था वो था बांग्लादेश। और 2020 में ये होने वाला था पाकिस्तान में, बट कोविड नाइन्टीन का वजह से ये भी रद्द हो गया था। और अब ये 2021 को होगा श्रीलंका में, और जो 2020 को होने वाला था पाकिस्तान में वो होगा 2022 में। सो जो 2018 का एशिया कप हुआ था उसमें जो सबसे ज़्यादा रन बनाया था वो था इंडिया के शिखर धवन, और जो सबसे ज़्यादा विकेट चटकाए थे उनका नाम था कुलदीप यादव। और जो वोमेन एशिया कप हुआ था 2018 में, जो टी ट्वेंटी फॉर्मेट में हुआ था, इसको होस्ट किया था मलेशिया ने। और इसका जो विनर कंट्री था वो है बांग्लादेश और रनर्स अप बना था इंडिया। और 2020 में ये ये होने वाला था बांग्लादेश में, बट कोविड नाइन्टीन का वजह से ये भी रद्द हो गया था। बट ये अब 2021 को फिर से बांग्लादेश में ही होगा। तो इसमें जिसने सबसे ज़्यादा रन बनाए थे वो है मिथाली राज, और जो सबसे ज़्यादा विकेट चटकाए थे उनका नाम है नेतू डेविड। और साथ ही देखिए इसके साथ और एक जो टूर्नामेंट है ये भी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टूर्नामेंट है क्रिकेट का, इसलिए मैं इसको भी यहाँ पे इंक्लूड किया हूँ। तो इसका नाम है एसेज, आप लोग शायद जानते होंगे इसका नाम। ये एक दो देशों के बीच में होने वाला एक टेस्ट सीरीज होता है, जिसमें से जिसमें ऑस्ट्रेलिया एंड इंग्लैंड पार्टिसिपेट करता है। तो ये जो लास्ट टाइम हुआ है 2019 में, ये हुआ है इंग्लैंड में, और 2021 में ये होने वाला है ऑस्ट्रेलिया में। सो जो लास्ट टाइम हुआ है 2019 में एसेज, इसमें जो विनर बना था वो है ऑस्ट्रेलिया। और इस जो टेस्ट सीरीज द एशेज में, इसमें सबसे ज़्यादा बार भी ऑस्ट्रेलिया ही जीता है। टोटल 33 बार आज तक जीत चुका है ऑस्ट्रेलिया। सो इनको आप लोग याद रखिएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट है ये है अंडर 19 वर्ल्ड कप 2020, और इसको होस्ट किया था साउथ अफ्रीका ने। और 2022 का जो अंडर 19 वर्ल्ड कप होने वाला है वो होगा वेस्ट इंडीज में। इसमें जो टोटल मैच हुआ था वो था 48 और 16 देशों ने इसमें भाग लिया था, जिसमें से पहला मैच हुआ था जापान और न्यूजीलैंड के बीच में, और इंडिया का पहला मैच हुआ था इंडिया वर्सेस श्रीलंका के बीच में। और इसमें जो विनर बना था वो था बांग्लादेश, और जो रनर्स अप हुआ था वो था इंडिया। और इसमें player of the series plus most run जो बनाए थे वो थे इंडिया के यशस्वी जायसवाल, और जिसको सबसे ज़्यादा विकेट मिला था उनका नाम था रवि बिश्नोई। इसके बाद है अंडर 19 वोमेन वर्ल्ड कप 2021। ये आज तक कभी आयोजित नहीं किया गया अंडर 19 वोमेन वर्ल्ड कप को। ये फर्स्ट टाइम आयोजित होगा 2021 में, जिसको होस्ट करेगा बांग्लादेश। सो ये बहुत ही ज़्यादा इस वजह से इम्पोर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि ये फर्स्ट टाइम हो रहा है। सो आप लोग इसको बहुत ही ध्यान से याद रखिएगा। और इसके साथ और एक जो टूर्नामेंट है जो बोनस क्वेश्चन के तौर पर मैं रखा हूँ, ये हुआ था 2018 में, इसका नाम था निधस ट्रोफी। और इसमें total India, Sri Lanka, Bangladesh total तीन देशों ने भाग लिया था और ये हुआ था श्रीलंका में, जिसमें से इंडिया इसका विनर बना था और रनर्स अप था बांग्लादेश। इसके बाद नेक्स्ट जो है इसमें इंडिया का कुछ डोमेस्टिक क्रिकेट के बारे में आ, मैं बात करूंगा। और इस टॉपिक से बहुत क्वेश्चन आते कि ये देखा गया, हर साल कोई भी एग्जाम को आप ले लीजिए, इसमें क्वेश्चन इस टॉपिक से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन आता है। सो आप लोग हर एक क्वेश्चन को अच्छे से ध्यान रखिएगा और नोट्स भी प्रिपेयर करें। सो देखते हैं चलिए। हाँ, तो इसमें जो आ, पहला ट्रॉफी हुआ वो हुआ है रणजी ट्रॉफी, और ये लास्ट टाइम हुआ है 2019 और 20 में। और इसका जो विनर बना है ये है सौराष्ट्र और जो रनर्स अप हुआ है वो है बंगाल। और इसका जो फाइनल हुआ है वो राजकोट में हुआ है और इसमें सबसे ज़्यादा बार जिसने खिताब जीता है वो है मुंबई। उसके बाद नेक्स्ट है ईरानी ट्रॉफी 2018-19 और इसमें जो विनर बना है वो है विदर्भ, रनर्स अप हुआ है रेस्ट ऑफ इंडिया। और ये जो होस्ट हुआ है फाइनल मैच यह है विदर्भ में और इसमें मोस्ट सक्सेसफुल टीम का नाम है रेस्ट ऑफ इंडिया। नेक्स्ट है दुलीप ट्रॉफी 2019-20, इसमें विनर बना है इंडिया रेड और रनर्स अप हुआ है इंडिया ग्रीन। और इसका जो फाइनल मैच हुआ है वो है बेंगलुरु में और इसमें मोस्ट सक्सेसफुल टीम का नाम है नॉर्थ वेस्ट। नेक्स्ट है विजय हजारे कप 2019-20, इसमें विनर बना है कर्नाटक और रनर्स अप हुआ है तमिलनाडु। और इसका जो फाइनल मैच हुआ है वो बेंगलुरु में ही हुआ है और इसका जो मोस्ट सक्सेसफुल टीम है यह है तमिलनाडु। उसके बाद नेक्स्ट है सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी, इसका विनर बना है कर्नाटक और रनर्स अप हुआ है तमिलनाडु। इसका जो फाइनल मैच होस्ट हुआ है वो है सूरत में और इसमें जो मोस्ट सक्सेसफुल टीम है वो तीन टीम है, एक तो है बंगाल, दूसरा है गुजरात और तीसरा है कर्नाटक। और जो लास्ट है देवधर ट्रॉफी 2019-20, इसमें विनर बना है इंडिया बी और रनर्स अप हुआ है इंडिया सी। और इसका फाइनल मैच को होस्ट किया है रांची ने और इसमें जो मोस्ट सक्सेसफुल टीम है वो है नॉर्थ जोन। हम लोग का इस वीडियो का जो लास्ट टॉपिक है वो है आईपीएल 2020। आईपीएल मैच का शुरुआत हुआ था 2007 में और ये जो लास्ट टाइम हुआ 2020 में, इसमें टोटल मैचों की संख्या 60 है, बराबर 60 ही रहता है और टीम भी 8 है, आ, कुछ सालों से 8 ही टीम खेल रहा है इसमें। इसका जो पहला मैच हुआ था वो हुआ था 19 सितंबर को 2020 में, जो मुंबई और चेन्नई के बीच में हुआ था। और ये जो स्टेडियम में हुआ था उसका नाम था शेख जायद स्टेडियम, जो अबू धाबी में स्थित है। और इसमें जो विनर बना था वो था मुंबई और जो रनर्स अप हुआ था वो था दिल्ली। और आपको बताता चलूँ इसका जो लास्ट मैच हुआ था वो था 10 नवंबर को, ये थोड़ा छूट गया इसलिए थोड़ा बाद में मुझे बोलना पड़ रहा है। ये हुआ था दिल्ली और मुंबई के बीच में, जो हुआ था दुबई इंटरनेशनल स्टेडियम में। ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। आप लोग सोच सकते हैं कि मैं कैसा कैसा इन्फॉर्मेशन यहाँ पर डाल दिया हूँ, लेकिन कुछ ही दिन पहले एनटीपीसी का एक एग्जाम में क्वेश्चन आते हुए दिखा गया है कि जो आईपीएल का पहला मैच हुआ था वो किस स्टेडियम में हुआ था। तो बहुत ही ज़्यादा चांसेस है कि लास्ट मैच भी पूछ सकता है। और जो पहले मैं आप लोग को बताया कि जो फर्स्ट मैच कब से स्टार्ट हुआ मैक्सिमम खेलों का, वो इसलिए बताया हूँ क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में वैसा क्वेश्चन भी आते हुए दिखा गया है, जिसमें ये पूछा गया कि वर्ल्ड कप 2019 किस तारीख से शुरू हुआ है, तो इस वजह से मैं उन सारे क्वेश्चनों को दिया हूँ वहाँ पे। सो इसमें चलिए देखते हैं विनर कौन बना है। तो इसका विनर है मुंबई, जिसने 14 मैचों में नौ में जीत हासिल किया था, जिसका कोच का नाम है महिला जयवर्धन है और इनका इसका कैप्टन का नाम है रोहित शर्मा। और ये सबसे ज़्यादा मोस्ट सक्सेसफुल टीम है जिसने टोटल पाँच बार इस खिताब को जीता है इस बार को लेके। और इसमें जो रनर्स अप हुआ है वो है दिल्ली कैपिटल्स, जिसने चौदह मैचों में आठ में जीत हासिल किया और इसका कोच है रिकी पॉन्टिंग और इसका कैप्टन है श्रेयस अय्यर। इसमें जो ऑरेंज कैप यानी सबसे ज़्यादा रन जिसने बनाया वो है रोहित शर्मा, जो मुंबई इंडियंस का होकर खेलते हैं। और पर्पल कैप यानी कि सबसे ज़्यादा विकेट जिसने लिया है उनका नाम है कगिसो रबाडा, जो दिल्ली कैपिटल्स का होकर खेलते हैं। और इसमें जो प्लेयर ऑफ द सीरीज बना था वो है जोफ्रा आर्चर, जो राजस्थान रॉयल्स का होकर खेलते हैं। और साथ ही मैं यहाँ पे देखिए आईपीएल 2019 का बारे में भी थोड़ा बहुत जानकारी है, तो आप लोग बस इतना ही याद रखिएगा 19 का बारे में कि इसमें विनर बना था मुंबई इंडियंस और रनर्स अप हुआ था चेन्नई और ऑरेंज कैप इसमें मिला था यानी सबसे ज़्यादा रन बनाया था डेविड वार्नर ने, जो ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर है। और पर्पल कैप जिसने जीता था इमरान ताहिर, जो साउथ अफ्रीका का होकर खेलते हैं। तो ये था हम लोग का आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोग को कैसा लगा ये आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर अभी तक आपने इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो वीडियो को ज़रूर से ज़रूर शेयर करें, ताकि इस वीडियो से हमारे और भी भाई और बहनों को फ़ायदा मिल पाए। सो आज के लिए वीडियो को हम लोग यहीं पे समाप्त करते हैं। आप लोगों से मुलाकात होगा बहुत ही जल्द मेरा कोई नया वीडियो में। तब तक के लिए आप लोग अच्छे से पढ़ाई करिए और हमेशा इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Good bye.